हेलो स्टूडेंट्स, मैं Shweta Maheshwari from Adarsh Shiksha Niketan high school आपकी मैथ की क्लास स्टार्ट करती हूँ। देखिए, मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको मैथ में नंबर नेम कराई थी, फोर्टी तक मैंने कंप्लीट करा दिए थे। अब ये आपको फोर्टी वन टू सिक्सटी तक मैंने यहाँ लिखे हैं। जैसे कि मैंने आपको लास्ट में बताया था कि फोर्टी की स्पेलिंग हमने अगर लर्न कर ली तो हम आगे की फोर्टी नाइन तक ऐसे कंप्लीट लिख पाएंगे, फोर्टी वन, फोर्टी टू इस तरीके से। लास्ट हमारा आया फिफ्टी, तो फिफ्टी की हमने स्पेलिंग लिखी, देन फिर फिफ्टी वन टू सिक्सटी तक। ठीक है, ये काम आप, आप अपनी नोटबुक में नोट करेंगे। उसके बाद आज आपका नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं। ये है greater number then smaller number. ठीक है, दो नंबर दे रखे हैं यहाँ पर। जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ, ग्रेटर नंबर का मतलब क्या होता है? बड़ी संख्या। ग्रेटर नंबर का क्या मतलब होता है? बड़ी संख्या। और स्मॉलर का मतलब होता है छोटी संख्या। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको दिया सिक्स टेन। आपको यहाँ क्या करना है? ग्रेटर नंबर पर सर्कल करना है। ग्रेटर का मतलब है बड़ी। आप बताइए सिक्स और टेन, इसमें बड़ी संख्या कौन सी होगी? टेन। तो टेन पर हम इसे सर्कल करेंगे। ठीक है, एक और एग्जाम्पल देती हूँ। जैसे मैंने दिया यहाँ पर नाइन और यहाँ पे दिया टू। अब इसमें बड़ी संख्या ग्रेटर नंबर बताना है हमें, तो ग्रेटर नंबर कौन सा है हमारा? नाइन। इसी तरीके से हमें यहाँ पर ग्रेटर नंबर पर सर्कल करना है। इसके मैं आपको एक्सरसाइज भी दूंगी। अब हम स्मॉलर नंबर समझ लेते हैं। जैसे मैंने आपको यहाँ पे दिया टू, यहाँ पे दिया जीरो। अब इसमें से हमें स्मॉलर मतलब छोटी संख्या चूज करनी है, तो टू या जीरो, ऑब्वियसली जीरो, जीरो पर हम सर्कल करेंगे। एक और एग्जाम्पल देखिए, यहाँ पे मैंने दिया फोर, यहाँ पे दिया नाइन। अब इसमें स्मॉलर नंबर कौन सा है? फोर या नाइन? जो, जो नंबर पहले आता है काउंटिंग में वो हमारा स्मॉलर मतलब छोटा होता है, तो यहाँ हम फोर पर सर्कल करेंगे। ठीक है, आपको ग्रेटर नंबर और स्मॉलर नंबर में डिफरेंस पता चला होगा। अब मैं इसी की एक्सरसाइज आपको देती हूँ, आपको ये कॉपी में अपनी नोट डाउन करनी है। देखिए उसी की एक्सरसाइज है, ऊपर है encircle the greater number in each group. यहाँ पर आपको ये बॉक्स दिए हुए हैं, ये आपका फर्स्ट लाइन है, ये सेकेंड लाइन है, ये थर्ड लाइन है एंड ये फोर्थ लाइन है। ठीक है, ये आपको दो नंबर दिए हैं, यहाँ पे थ्री दिया है, यहाँ पे फोर दिया है। यहाँ पे आपको ग्रेटर नंबर कौन सा है? फोर। तो यहाँ पे देखिए फोर पर सर्कल है। ऐसे ही यहाँ फोर है, फिर टू है, तो ग्रेटर नंबर कौन सा है इनमें से? फोर। तो फोर पर सर्कल करेंगे। इसी तरीके से आपको ये पूरी एक्सरसाइज अपनी कॉपी में नोट डाउन करनी है और आपको सॉल्व करनी है। नीचे दिया आपका encircle the smaller number in each group. ऐसे ही यहाँ पर भी ये first, second, third, fourth, four line दी हुई है। यहाँ पर देखिए टू, जीरो, इसमें स्मॉलर नंबर कौन सा है? जीरो। फिर है वन, जीरो, इसमें स्मॉलर कौन सा है? जीरो। तो यहाँ भी जीरो पर सर्कल। ये सिक्स, सेवन, इसमें स्मॉलर कौन सा है? सिक्स। इसी तरीके से हमें दो नंबर में चूज करना है कि स्मॉलर कौन सा है। देखिए आप देख पा रहे हैं ना, ये वीडियो आप पॉज करके अपनी कॉपी में नोट डाउन करेंगे।
अगला टॉपिक है हमारा पुट द साइन. ठीक है, पुट द साइन क्या होता है? इसमें थ्री साइन होते हैं। ये होता है ग्रेटर देन का, ये होता है लेस देन का, ये होता है इक्वल टू का। ठीक है, ग्रेटर देन का साइन देखिए ये वाला, लेस देन और इक्वल टू। आपको एग्जाम्पल बताती हूँ। जहाँ पर ये सं, दो यहाँ दो संख्याओं में कंपैरिजन होता है, ठीक है, जहाँ पर ये आगे वाली संख्या पीछे वाली संख्या से छोटी होती है तो वहाँ पर हमारा कौन सा साइन लगता है? लेस देन का। ठीक है, लेस देन का साइन लगाएँगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमें पता चला तो हमारी बिग नंबर कौन सा है हमारा? सेवन। लेस कौन सा है? फाइव। नेक्स्ट देखिए यहाँ पर दिया है टेन और नाइन, इन दोनों में कंपैरिजन करना है तो यहाँ पर बिग कौन सा है? टेन। तो यहाँ पर पहला नंबर कैसा है? ग्रेटर, तो यहाँ पर कौन सा साइन लगेगा? ग्रेटर देन का। यहाँ पर ये वाला साइन लगाएँगे हम। ठीक है, ये है इलेवन और यहाँ भी इलेवन, दोनों सेम है, मतलब इक्वल है, दोनों सेम है, तो यहाँ पर कौन सा साइन लगेगा? इक्वल का। ठीक है, फिर देखिए यहाँ पर दिया है ट्वेल्व, यहाँ दिया है फिफ्टीन, तो इस ग्रेटर कौन सा नंबर है इसमें? फिफ्टीन। तो फर्स्ट नंबर हमारा क्या है? स्मॉलर है, तो इसलिए हम कौन सा साइन लगाएँगे? लेस देन का। ठीक है, इससे हमें यह भी देखिए जहाँ हमारी बिग संख्या होती है वहाँ हमारा ये साइड ओपन रहता है। ठीक है, इसका ध्यान रखिएगा आप। इसी तरीके से आपको मैं इसी की एक्सरसाइज भी देती हूँ। देखो आपको अभी जो मैंने पुट the sign पढ़ाई है ये उसी की एक्सरसाइज है। यहाँ पर देखिए ये ऊपर एग्जाम्पल भी दे रखा है, जैसे यहाँ पे बैलून्स का एग्जाम्पल दिया है, यहाँ दिया one two three four five six seven eight, यहाँ कितने बैलून्स हैं? एट। और one two three four five six, यहाँ कितने हैं? सिक्स। तो ज्यादा कहाँ है? इस साइड, तो कौन सा साइन लगेगा हमारा? ग्रेटर देन का। ठीक है, देखिए यहाँ पर भी एग्जाम्पल्स दिए हैं, जैसे यहाँ फोर है, यहाँ वन है, तो बिग संख्या किधर है? फोर, तो यहाँ कौन सा साइन लगा? ग्रेटर देन का। यहाँ सिक्स है, यहाँ सिक्स है, दोनों सेम है, तो यहाँ क्या लगेगा? इक्वल टू। ठीक है, इसी तरीके से आपको ये एक्सरसाइज सॉल्व करनी है और अपनी कॉपी में नोट करना है। और आपका आज का लास्ट टॉपिक है just before, between and after. Before का मतलब क्या होता है? पहले। बिटवीन का मतलब क्या होता है? बीच में। और आफ्टर का मतलब क्या होता है? बाद में। इसमें इसमें हमें डिजिट बतानी है। बिफोर में जैसे मैं आपको एग्जांपल देती हूँ जी, तो हमें क्या बताना है यहाँ? सेवन से पहले, यहाँ पर पहले ब्लैंक दिया है तो हमें पहले की संख्या ही बतानी है। तो सेवन से पहले क्या आता है? सिक्स। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ पर दिया ट्वेंटी, यहाँ इसमें बच्चे बहुत कंफ्यूज रहते हैं, तो इसको देखिए। सबसे पहले हम ये देखेंगे टू से पहले क्या आता है? वन, और जीरो की जगह हमारा क्या होगा? नाइन। इस तरीके से हमें जल्दी भी आ जाएगा और हमें समझ भी आता है। ठीक है, देखिए नेक्स्ट देखिए यहाँ मैंने दिया इलेवन, इलेवन से पहले क्या आता है? टेन। तो ये सभी आपके किसके एग्जाम्पल हैं? बिफोर के। बिफोर का मतलब होता है इससे पहले वाली संख्या। ठीक है, नेक्स्ट है आपका बिटवीन। बिटवीन में क्या होता है? दो संख्या देंगे आपको, जैसे ट्वेल्व दिया बीच में ब्लैंक और यहाँ फोर्टीन तो ट्वेल्व के बाद क्या आएगा यहाँ? थर्टीन तो दोनों के मिड की हमें जो डिजिट होती है वो यहाँ फिल करनी है, ठीक है? देखिए मैंने दिया यहाँ पर आपको फिफ्टीन सेवनटीन तो यहाँ क्या आएगा फिफ्टीन के बाद? सिक्सटीन देखिए सेवनटीन ओके? एक और बताती हूँ ट्वेंटी टू तो ट्वेंटी के बाद क्या आता है? ट्वेंटी वन तो हमें दोनों संख्या को ध्यान में रखकर यहाँ हमें मिड की डिजिट फिल करनी है। आफ्टर का मतलब होता है बाद में, से मैंने दिया यहाँ पर नाइन। देखिए, नाइन के बाद में ब्लैंक है। यहाँ पहले ब्लैंक था तो ये बिफोर था, यहाँ बाद में ब्लैंक है तो ये आफ्टर है। नाइन के बाद क्या आता है? टेन। सेवन के बाद क्या आता है? एट। ट्वेंटी सिक्स के बाद क्या आता है? ट्वेंटी सेवन। ठीक है बच्चों, इसी के आधार पर मैं आपको इसकी भी एक्सरसाइज देती हूँ। देखिए यहाँ ये दिए जस्ट बिफोर, बिटवीन, आफ्टर। तो आप इसको अलग अलग उतारेंगे, बिफोर वाले पहले उतारेंगे। नंबर वन, नहीं सिक्स, सिक्स से पहले क्या आएगा यहाँ पर? फाइव। इस तरीके से आपको ये फिल करना है। ऐसे ही बिटवीन वन ब्लैंक या थ्री, वन के बाद क्या आता है? टू। ठीक है, यहाँ पर दिया है आफ्टर, जैसे सिक्स के बाद सेवन, तो एट के बाद नाइन। ठीक है, आप इसको कॉपी में अपने नोट डाउन करेंगे सभी एक्सरसाइज को अलग अलग पेज पर और सभी को सॉल्व करेंगे केयरफुली। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.